नमस्कार साथियों, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म career bnao में सबका दिल से स्वागत है। आज हम LCM HCF के सेकंड वीडियो में जितने भी पैर के क्वेश्चन बनते हैं उन पर चर्चा करने वाले हैं। बहुत ही शानदार सेशन होने वाला है कि मोस्टली बच्चे जितने भी पैर के क्वेश्चन बनते हैं उनको सबको गलत करते हैं। चलो पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखो ये टाइप तो हो चुका है, कल रेशियो का क्वेश्चन करवा दिया। अब हम पैर के क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे कि दो संख्याओं का योग छियानवे है और मैं से बारह है, तो इन संख्याओं के कुल कितने युग्म बनेंगे यानी जोड़े। देखो यहाँ जोड़े अच्छे से बनाना सीख जाओगे तो पू-, आगे पूरी संभावना है कि जोड़ा जल्दी बन जाएगा। समझ रहे हो ना सब? तो अच्छे से समझना है। एक वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए भाई, हम बहुत मेहनत से लेक्चर के लिए क्वेश्चन लेके आ रहे हैं। एकदम टाइप वाइज समझाना बहुत बड़ी बात होती है। आज देखो जितने भी टाइप हैं वो सब पैर से संबंधित क्वेश्चन है एग्जाम, और उस क्वेश्चनों को मैं इंक्लूड कर रहा हूं जो बार बार में एग्जाम में आ रहा है। तो आप थोड़ा सा टाइम निकाल के और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दो। अब पहला क्वेश्चन क्या है, दो संख्याओं का योग छियानवे है और मैसा कितना है बारह, तो ऐसी संख्याओं के कुल कितने युग्म बनेंगे? तो कितने युग्म बनेंगे कैसे करोगे इनको, ध्यान दीजिए कि योग छियानवे है और मैस है बारह, ऐसी संख्याओं के कुल कितने युग्म बनेंगे? तो माना संख्या एक्स वाई नहीं, मैसा बारह है तो संख्या एक को बारह एक्स मानोगे और एक को क्या मानोगे, बारह वाई मानोगे। आगे योग है तो इधर भी योग करोगे, आगे योग छियानवे है तो इधर भी योग क्या होगा बताओ, बारह एक्स और बारह वाई। संख्या एक्स वाई नहीं मानोगे, बारह एक्स और बारह वाई मानोगे, ठीक है। अब बारह कॉमन ले लिया तो ये बचा एक्स प्लस वाई बराबर है छियानवे, तो एक्स प्लस वाई बारह भाग में आ जाएगा आठ। अब एग्जाम में शॉर्टकट करना आपको देखो डिटेल बताना जरूरी है, एग्जाम में तो सीधा ही कर लेना कि छियानवे में बारह का भाग दे दो, यानी कितना आ जाएगा आठ, शॉर्टकट लग जाएगा, ठीक है। डिटेल बताना जरूरी है, क्यों गुणा में बारह इंटू बारह का भाग लगेगा तब दिक्कत आ जाएगी। अब इनको समझना कि योग आठ होना चाहिए, आठ का अब किन संख्या का योग आठ होता है, एक और सात आठ होता है, दो और छह आठ होता है, तीन और पांच आठ होता है, चार और चार आठ होता है, ठीक है। देखो ऐसे संख्या लिख लिया करो, आठ का आधा क्या है चार, तो एक दो तीन चार लिख दिया करो, तो चार चार आठ होता है, तीन और पांच आठ होता है, दो और छह आठ होता है, योग आठ होना चाहिए। देखो यहां पर योग होना चाहिए आठ, लेकिन ये इनका मैं से एक होना चाहिए, को प्राइम नंबर। को प्राइम नंबर क्या होती है, सहभाज्य संख्या, दो या दो से अधिक संख्या जिनका मैं से एक है। देखो कई स्टूडेंट इनका चार युग्म करेंगे, एक दो तीन चार, लेकिन ये गलत है, चार नहीं, ये युग्म बनेगा ही नहीं।
चार और चार का मैसे कितना आ रहा है? चार। सिर्फ़ मैसे क्या आना चाहिए? एक आना चाहिए, यानी संयुक्त रूप से एक का ही भाग जाना चाहिए। अब देखो, दोनों में संयुक्त रूप से किनका भाग जा रहा है? दो का। ये युग्म नहीं बनेगा। एक तो ये युग्म बनेगा, एक ये युग्म बनेगा। तो मैसे है एक होना चाहिए तो इनका जो आंसर है वो कितना आ जाएगा? दो आपका आंसर होगा। स्क्रीनशॉट ले सकते हो। स्क्रीनशॉट ले लो। चलो, अब मैं इनको मिटा रहा हूँ। अब एग्ज़ाम में जल्दी कैसे करना? पहले तो युग्म बनाना सिखाता हूँ आपको कि युग्म कैसे बनेगा। पहले तो देखो योग दस हो। यदि योग दस हो तो युग्म कैसे बनेगा? अब अच्छे से समझना भाई। और LCM और HCF में सबसे ज़्यादा गलत यही टाइप होते हैं। मोस्टली बच्चे युग्म के क्वेश्चन गलत करते हैं। आज बिल्कुल टाइप वाइज क्वेश्चन लेके आए हूँ। आज के बाद युग्म का क्वेश्चन दावे के साथ कह रहा हूँ, ये ढंग से पढ़ लिया तो कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। बहुत अच्छे से समझना है। एक कॉपी पेन लेके बैठा करो भाई। ये वादा कर लो खुद से कि मैं दोबारा ये वीडियो नहीं देखूँगा। एक बार चार मंथ में अच्छे से सिलेबस कवर कर लो, बाद में मॉक टेस्ट मॉक टेस्ट लगाओ। जिन बच्चों का सिलेक्शन होता है उनको मैं बार बार पूछता हूँ कि भाई आपने क्या खाया पिया कैसे हम्म तैयारी की है कि सिलेक्शन जल्दी हो गया? तो उसने बताया कि लास्ट टाइम में हमने सबने मॉक टेस्ट ही मॉक टेस्ट दिया। और जो बच्चे आज आईपीएल देख रहे हैं, वो भर्ती आने के बाद तो तैयारी करेंगे। एग्ज़ाम डेट तक तो वो सिलेबस कवर करेंगे, लेकिन सिलेक्शन उनका होगा जो पहले सिलेबस कर लेंगे और बाद में एग्ज़ाम के लास्ट महीने तो मॉक टेस्ट ही मॉक टेस्ट लगाएँगे। तो पहले तो इनका अच्छे से नोट्स बना लेना भाई, योग दस है तो दस का आधा पाँच होता है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। देखो पाँच और पाँच दस है, अब बढ़ते क्रम में लिखो, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, या छह चार दस होता है, तीन, सात, दस, दो, आठ, एक और नौ। देखो ये नहीं आएगा, मैं से पाँच है, यानी को प्राइम नंबर होनी चाहिए, को प्राइम नंबर, यानी दो या दो से अधिक संख्या जिनका मैं से एक हो, क्या कहलाएगी बताओ? को प्राइम नंबर कहलाएगी। चार और छह, इनका मैं से दो है, ये भी नहीं आएगा। इनका मैं से दो, ये भी नहीं आएगा। एक और नौ और तीन सात, एक नौ और तीन सात आ जाएगा, ठीक है? तो अब ध्यान दीजिए, यानी युग्म कितने हो जाएँगे बताओ इनके? सॉरी, ये तो एग्जाम्पल बता रहा था। अब इस क्वेश्चन को जल्दी कैसे करोगे कि मैं से बारह योग छाण में, मैं से बारह योग छाण में, तो छाण में योग में सीधा भाग दे सकते हो, योग और अंतर में आठ आना चाहिए। तो किन का योग आठ होता है? आठ का था एक दो तीन चार, फटाफट लिखा करो, चार चार आठ चार पांच छह सात, ये नहीं आएगा, मैं से चार आ रहा, इनका मैं से दो, एक दो, तो युग्म कितने बनेंगे? दो बनेंगे। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला देखो, मैं से सात योग एक सौ उन्नीस, सीधा भाग दो, एक सौ उन्नीस में मैं से का भाग दो सत्रह का, सत्रह सात एक सौ उन्नीस, यानी योग है ना सात आना चाहिए। इनका जो योग है वो क्या आएगा? सात। बेसिक बता चुका हूं भाई, योग सात आना चाहिए। अब सात का आधा होता है साढ़े तीन, तो तीन तक लिखोगे, एक दो तीन, सात का हाफ होता है तीन पॉइंट पांच, तो या तो चार तक लिख लो या तीन तक, तीन तक सफिशियंट है, नहीं एक रिपीट हो जाएगा। अब योग होना चाहिए सात, तीन और चार सात, दो और पांच सात, छह और एक सात। देखो ये तीन युग्म बनेंगे, लेकिन क्या होने चाहिए बताओ? को प्राइम नंबर, इनका मैं से एक होना चाहिए, मैं से क्या होना चाहिए? एक। तो इनका भी मैं से एक है, इनका मैं से भी एक है, इनका मैं से भी एक है, लेकिन देखो छोटी संख्या पूछी है तो पहले तो टोटल संख्या लेते हैं, टोटल युग्म लेते हैं, मैं से गुणा करो, एक तो युग्म एक छह, दो पांच का युग्म है और तीन चार। अब संख्याएं, ये तो युग्म है ना, संख्या के लिए मैं से गुणा करो, संख्याएं क्या क्या हो सकती है? मैं से है सत्रह, तो सत्रह कम सत्रह, सत्रह छह एक सौ दो, सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह पांच पिचासी, सत्रह तीन इक्यावन, सत्रह चौक अड़सठ। अब बताओ यहां सबसे छोटी संख्या पूछी है तो सबसे छोटी संख्या कितनी हो जाएगी? सत्रह हो जाएगी। ठीक है, अब इनका शॉर्टकट बहुत ही शानदार बताने वाला हूं भाई। अब एक मेथड आपने यहां खूब टाइम बचा लिया, नहीं तो डिटेल से करते टाइम लगता। अब एग्जाम में फास्ट करना आपको, बुलेट ट्रेन से भी फास्ट, यानी आपका टारगेट है कि दो तीन सेकंड में क्वेश्चन को करूं, तो कैसे करोगे ध्यान दीजिए भाई, ढंग से समझना। इतनी शानदार मेथड बना बताने वाला हूं, पूरे ब्रह्मांड में नहीं है। कैसे बिना लिखे कर सकते हो, कैसे कि एक सौ उन्नीस में सत्रह का भाग दो कितना आ जाएगा बताओ? सात। अब देखो इनका योग सात, इनका योग सात, इनका सात, लेकिन एक का साथ जो जोड़ा बनता है ना एक के साथ हमेशा बनेगा, उसमें छोटी एवं बड़ी संख्या आएगी। अब मैं से सत्रह है, मैं से सत्रह तो सत्रह कम सत्रह ये छोटी संख्या, और सत्रह छह एक सौ दो ये बड़ी संख्या। अब बताओ बिना लिखे हो जाएगा, इसे जल्दी टाइप नहीं होगा। एवरेज मैंने स्टॉपवॉच लगा के देखा है, दो या तीन सेकंड में क्वेश्चन हो ही जाता है। चलो एक क्वेश्चन और लगाते हैं, आप बताओगे इनका आंसर कमेंट बॉक्स भर जाना चाहिए। एक अपनी जिम्मेदारी मत बोलो, एक तो वीडियो को सब लाइक करो, कई सिर्फ क्लास ही देख रहे हैं वीडियो को लाइक नहीं करे, सबसे पहले वीडियो को लाइक करो और सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर किया करो भाई, है ना। देखो जितना ज्यादा आप सेशन को शेयर करोगे उतना ही हमारा भी हौसला बढ़ेगा और हम बहुत अच्छे से और बेटर कंटेंट लेके आएंगे आपके लिए। आप सोचो मैं यदि हजार रुपए पैड कर सकता, बहुत मैंने ऑफलाइन बच्चे पढ़ाए हैं, है ना, टेलीग्राम पर भी खूब बच्चे हैं, तो बहुत अच्छा रेवेन्यू हो सकता था हमारे लिए, है ना। लेकिन टोटल कंटेंट मैं फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूं और आप जो अदर पेड कोर्स ले रहे हो उनसे बेस्ट दे रहा हूं, है ना। तो आपकी भी एक जिम्मेदारी बनती है भाई, सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी क्या करो और लाइक क्या करो, ठीक है। आप देखो कई वीडियो सुन रहे हैं अभी भी लाइक नहीं किया, पहले सेशन को लाइक करो। मैं से दे दिया आठ, और योग है 104। अब छोटी संख्या बताओ, क्वेश्चन ऐसे आता है भाई, दो संख्या जिनका मैस है आठ है, योग 104, तो छोटी संख्या बताओ या बड़ी संख्या बताओ। तो सीधा सा है, एक सौ, एक सौ चार में आठ का भाग दो, तेरह आठ एक सौ चार, कितना आ गया तेरह। अब जो एक के साथ बनेगा ना जोड़ा, वो छोटी एवं बड़ी संख्या होगी हमेशा, तो एक और तेरह, वैसे तो बहुत सारी संख्या का योग तेरह होता है, इनके युग्म काफी बनेंगे कि दो और ग्यारह भी तेरह होता है, तीन और आठ भी, ए, सॉरी तीन और दस भी तेरह होगा, लेकिन एक के साथ जो जोड़ा बनेगा ना वो छोटी एवं बड़ी। अब मैं से कितना था बताओ, आठ से गुणा करो, ये छोटी संख्या हो जाएगी और बड़ी संख्या तेरह आठ एक सौ चार हो जाएगा, सॉरी बारह एक तेरह होता है, एक मिनट एक गड़बड़ कर दी, बारह एक तेरह होता है, तो बारह आठ कितना हो जाएगा छियानवे, तो बड़ी संख्या कितनी हो जाएगी बताओ, छियानवे आ जाएगी, और छोटी संख्या कितनी आ जाएगी, आठ आ जाएगी। ये तो आपको पूरा लिख के समझाया, एग्जाम में सीधा ही करोगे, भाग दो एक सौ आठ में चार का तेरह, एक और बारह, आठ को एक छह के आठ, बिना लिखे ही हो जाएगा, है ना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये करो भाई, यहां बड़ी संख्या है, अब कमेंट बॉक्स भर जाना चाहिए आंसर से, कमेंट बॉक्स आंसर से भर जाना चाहिए, निकालो। हाँ ध्यान दोगे, देखो एक तो आप बिना लिखे करते हैं, देखो इक्कीस इंटू नौ एक सौ नवासी, नौ बार जा रहा है, तो दो संख्याओं का योग नौ होना चाहिए, तो एक और आठ और इक्याठ एक सौ अड़सठ बिना लिखे हो जाएगा। इससे जल्दी क्या होगा आप बताओ, इससे जल्दी हो सकता है क्या? नहीं हो सकता, कहीं नहीं हो सकता। मैं पहले तो इनका डिटेल बताता हूं, ठीक है, बेसिक समझना इनका, फिर शॉर्टकट बताऊंगा। जब तक बेसिक क्लियर नहीं हो रहा है, आप कई कहते हैं गुरुजी शॉर्टकट ही कर लिया तो बेसिक की क्या जरूरत है, पहले तो इनका शॉर्टकट बताता हूं। क्यों नहीं, बेस सीधा शॉर्ट का ही वेट करेंगे। बेसिक के इनका शॉर्ट है एक सौ नवासी में इक्कीस का भाग दो नौ, यानी योग नौ होना चाहिए दो संख्याओं का। और छोटी एवं बड़ी पूछता तो एक के साथ जो जोड़ा बनता है वो छोटी एवं बड़ी का बनता है, एक और आठ। अब मैं से इक्कीस है, आपको बड़ी संख्या पूछा है तो इक्कीस इंटू आठ, इक्कीस इंटू आठ एक सौ अड़सठ आपका क्या होगा बताओ, आंसर होगा। बेसिक भी समझना वो भी जरूरी है, वो तो आप प्रैक्टिस करोगे ना तब पता चलेगा, ठीक है। अगला, अब बेसिक क्या है, संख्या क्या मान लेते हैं, एक तो इक्कीस एक्स मान लेते हैं, एक इक्कीस वाई। अब योग दे रखा है तो इधर इक्कीस एक्स इक्कीस वाई, इधर भी योग करेंगे, है ना, एक सौ नवासी।
तो 21 कॉमन आ जाएगा, भाग में आ जाएगा, तो x प्लस वाई का मान आ जाएगा 9। x प्लस वाई का मान क्या आ जाएगा? 9। तो युग्म क्या बनेगा, ये देखो युग्म, दो संख्याओं का योग 9 होना चाहिए, 9 का आधा, देखो दो संख्याओं का योग 9, 9 का आधा साढ़े चार, चार तो चार तक लो, एक दो, पहले 9 का आधा क्या करो, देखो 8 होता है योग तो 8 का आधा चार, चार तक ही लेंगे, 9 का आधा साढ़े चार तक, तो आप 4 तक ही ले लेना, चार पांच नौ, पांच छह सात, ये युग्म बन गए। देखो पांच चार नौ छह तीन नौ, तो सबसे बड़ी संख्या, तो देखो यहीं से देख लो, यहां से बड़ी संख्या आ जाएगी, है ना। तो सबसे बड़ी संख्या क्या आएगी, यानी एक और आठ वाला युग्म लेंगे, क्यों इनका रेशियो बड़ा है, देखो सबसे बड़ा रेशियो यही है, तो तभी तो सबसे बड़ी संख्या आएगी। तो संख्या क्या क्या बनेगी, नौ, मैं से कितना है इनका इक्कीस, इक्कीस से कम इक्कीस और इक्कीस नौ एक सौ नवासी, तो आपको बड़ी संख्या लेनी है वन एटी नाइन हो जाएगा। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दो संख्याओं का योग एक सौ बानवे है, मैं से चौबीस है, एक संख्या किन के बीच है, एक सौ पंद्रह और एक सौ सत्ताईस के बीच है, तो वह संख्या क्या है अभी समझते हैं। मैं से कितना है बताओ, चौबीस, तो संख्याओं का योग के लिए आप क्या करोगे, एक सौ बानवे में चौबीस का भाग दो, चौबीस इंटू आठ एक सौ बानवे, तो यानी दो संख्याओं का योग कितना होना चाहिए, आठ। अब एक क्वेश्चन मैं डिटेल से समझाता हूं, इसमें कितने क्वेश्चन बन सकते हैं। देखो ये कंडीशन देखिए आठ दस क्वेश्चन बना सकता है, मैं से चौबीस दे देगा और योग दे देगा एक सौ बानवे, इसी में आठ दस क्वेश्चन पूछे गए अलग अलग तरीके से, अभी बताऊंगा कैसे, देखना। योग आठ है तो किन का योग आठ होता है बताओ, आठ का आधा चार, एक दो तीन चार, तो चार और चार आठ, पांच छह दो आठ, सात और एक आठ हो गया, तो ये युग्म बन गए। तो युग्म क्या क्या बन गया बताओ, एक और सात, दो और छह, तीन और पांच, चार और चार। अब संख्याएं के लिए मैस से गुणा करो, ये संख्याएं कौन कौन सी है, तो मैस से गुणा करो, ठीक है, एक मिनट, ये चार चार का युग्म में नहीं आएगा, दो छह का भी युग्म में नहीं आएगा, क्यों, इनका मैस है दो है, ये भी नहीं आएगा, इनका मैस है कितना है चार, तो युग्म आएगा एक और सात और तीन और पांच आ जाएगा। ठीक है, हमेशा क्या होना चाहिए बताओ, मैस है एक होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखोगे, मैस है क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए। ठीक है, अब संख्याएं के लिए मैसे से गुणा करो, यदि आपको वो नंबर लेना है तो मैसे से गुणा करो, चौबीस चौबीस सात एक सौ अड़सठ, चौबीस तीन बहत्तर, चौबीस पांच एक सौ बीस। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो क्वेश्चन ये पूछे सबसे छोटी संख्या बताओ, चौबीस, चौबीस है। सबसे बड़ी संख्या बताओ, वन सिक्सटी एट आ जाएगा। लेकिन ये कह रहा है इनमें से एक नंबर एक सौ पंद्रह और एक सौ सत्ताईस के बीच है वो, तो अब आपका आंसर क्या आएगा? देखो आपके पास ये नंबर है, इनका योग करके देख लेना आप। देखो इनका योग एक सौ बानवे है और मैं से चौबीस है, एक युग्म ये है, एक युग्म ये है। देखो इनका योग एक सौ बानवे है, मैं से चौबीस है, लेकिन ये कह रहा है इनकी शर्त है संख्या किनके बीच होनी चाहिए, एक सौ पंद्रह और एक सौ सत्ताईस के बीच, वो नंबर क्या होगा, एक सौ बीस होगा। उम्मीद है समझ में आया होगा। अब मैं एक इनका बेसिक क्वेश्चन बताता हूं, ब्रह्मास्त्र क्वेश्चन है, है ना। वो क्वेश्चन यदि सही हो गया तो आपको कोई परेशानी नहीं होने वाली है। चलो अब मैं पूरा डिटेल से करेंगे भाई, यानी एक ही क्वेश्चन में सात से आठ प्रश्न आ जाएंगे। प्रश्न क्या है, दो संख्या जिनका मैसे तो है ग्यारह या मैसे दे दिया नौ एवं योग दे दिया छियानवे। अब इनमें काफी क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन दे दिया युग्म बताओ, दूसरा छोटी संख्या बताओ, तीसरा बड़ी संख्या बताओ, चौथा ये दे दिया नौ, सॉरी योग एक सौ आठ है, है ना। और एक ये दे दिया कि एक संख्या साठ व पैंसठ के बीच है, साठ व छियासठ के बीच ले लिया, चलो तो वो संख्या बताओ। तो कैसे करोगे ध्यान दीजिए। सबसे पहले एक सौ आठ में नौ का भाग दो, एक सौ आठ में नौ का भाग दो बारह, योग बारह होना चाहिए। अब करो टुकड़ा, योग बारह होता है, बारह का आधा छह, एक दो तीन चार पांच छह, बारह का आधा कितना होता है छह, छह छह बारह, सात और पांच बारह, आठ चार बारह, नौ और तीन बारह, दस और दो बारह, ग्यारह एक बारह। ये नहीं होगा, मैं से छह आ रहा है, इनका मैं से चार आ रहा है, मैं से तीन आ रहा है, ये भी नहीं होगा। तो एक युग्म आ गया एक और ग्यारह और पांच और सात। संख्या के लिए क्या करोगे, मैं से, से गुणा होगा नौ ग्यारह नौ निन्यानवे, नौ पांच पैंतालीस, नौ सात तिरसठ। अब इस बात को अच्छे से समझो भाई, ये पूछे सबसे युग्म कितने बने, बताओ आंसर कितना आएगा, दो आएगा। यानी युग्म है वो कितने बनेंगे, दो। छोटी संख्या बताओ, इन संख्याओं में सबसे छोटी संख्या कौन सी है, नौ। सबसे बड़ी संख्या बताओ, सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, नाइन्टी नाइन। इसमें साठ और छियासठ के बीच कौन सी है, तिरसठ। यानी ऐसे कंडीशन देगा कि मैं से दे देगा नौ और योग दे देगा एक सौ आठ, ये दो चीज देगा और इनमें से कोई एक क्वेश्चन पूछ लेगा। अब ये भी पूछ लेगा कि इनमें से पूर्ण वर्ग संख्या है वो बताओ, तो पूर्ण वर्ग संख्या एक ही है, पूर्ण वर्ग संख्या कौन सी है, नौ। छह नंबर क्वेश्चन, ये देखो इन संख्याओं का योग दे देगा और अंतर पूछ लेगा, सॉरी इन संख्याओं का योग तो दे रखा है, गुणनफल दे देगा, अंतर पूछ लेगा। अब क्या करोगे? अब यहां थोड़ी दिक्कत आएगी। देखो इनका अंतर है नब्बे, इनका अंतर कितना हो गया भाई? तेरह पांच अठारह। अब गड़बड़ आ गई, गड़बड़ी हो गई, अठारह लेख नब्बे, तो इसके लिए एक वर्ड देगा कि नौ से बड़ी दो संख्या, नौ से बड़ी दो संख्या एक वर्ड देगा। और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इन पर काफी क्वेश्चन पूछे गए हैं और मोस्टली स्टूडेंट गलत भी करते हैं, लेकिन आज के बाद ये गलत नहीं होने वाला है। और अब जो सौ सौ के वीडियो देख रहे हैं ना, या लाइब्रेरी में सारा लेके बैठे हैं, हाँ सुन ही रहे हैं, लिख वो कुछ रहे नहीं है, उनके ऊपर से जाने वाला है ये सेशन, है ना। नोट्स बनाओ साथ साथ। कई तो ऐसे देख रहे हैं कि मूवी देख रहे हैं, हाँ? कई घर वालों के रजिस्टर के पैसे खराब नहीं करते हैं, पचास रुपए लगेंगे, सौ रुपए लगेंगे रजिस्टर के, पेन के भी खर्चा होगा, लिखना भी पड़ेगा। कई तो कैलकुलेशन जाते हैं सीधा एग्जाम में करते हैं, घर पर तो वीडियो देखते हैं, ऑनलाइन वाले ज्यादा ये करते हैं, हैं जैसे कोई रील देख रहे हैं। अब ध्यान दीजिए, नौ से बड़ी दो संख्या, अब नौ से बड़ी दो संख्या तो बताओ इसके देखो मैं से नौ, ये योग लो, इनका मैं से नौ है, योग एक सौ आठ है, लेकिन स्टार्ट में वर्ड आ गया कि नौ से बड़ी दो संख्या, तो ये युग्म क्या हो गया, कैंसिल। अब इस युग्म पर काम करना पड़ेगा, गुणा करो इनका, तो इन दोनों को गुणा कर लेना, इनका अंतर बताओ, तो इनका अंतर आ जाएगा तेरह पांच अठारह। इनका रेशियो भी पूछ लेता है, तो नौ से काटो, नौ पांच पैंतालीस, नौ सात तिरसठ, यानी एक ही क्वेश्चन में नौ से दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन यहां ये वर्ड दिया नौ से बड़ी दो संख्या, तो ये युग्म भी क्या हो गया बताओ, कैंसिल हो गया, क्यों नौ है, नौ से बड़ा नहीं है, फिर सिर्फ एक ही युग्म बचा। लेकिन जब जहां दो युग्म होते हैं ना, वहां ये कंडीशन देता है, तो एक युग्म तो ये वर्ड आते ही क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दो संख्याओं का मैस है तीन है और गुणा 135 है, ऐसी संख्याओं के कितने जोड़े बनेंगे? बहुत ही शानदार। देखो मैसा के साथ योग आता है, मैसा के साथ लेसा आता है, और मैसा के साथ गुणा, और मैसा के साथ अंतर, ये चार स्टेप बनती है। सुनना, मैसा के साथ योग, मैसा के साथ अंतर, मैसा के साथ गुणा, मैसा के साथ लेसा, तो मैसा के साथ योग वाला हो गया। अब मैसे देके और क्या पूछा है, गुणनफल अभी लगाते हैं। अब कई सीधा भाग दे रहे थे ना थोड़ी देर पहले कि 135 बटा तीन, वो स्कीम फेल हो गई, इसीलिए तो बेसिक समझना जरूरी है और ढंग से समझोगे। देखो दो संख्या मैं से तीन है, तो संख्या क्या मानोगे, तीन एक्स और तीन वाई, बाद में शॉर्टकट बना लेना, संख्या तीन एक्स और तीन वाई, आगे गुणा। अब ध्यान दीजिए इधर गुणनफल है 135, तो आगे भी गुणा करो दोनों का, तीन तीन नौ एक्स वाई और एक्स वाई का नौ मान आ जाएगा पंद्रह।
यानी दो संख्याओं का गुणा पंद्रह होना चाहिए। अब सोचो कौन कौन सा होगा, एक के साथ हमेशा जोड़ा बनेगा, ये ध्यान रखना भाई, इनको छोड़ मत देना। दो संख्याओं का गुणा पंद्रह, एक तो फिक्स है, पंद्रह इंटू एक पंद्रह, देखो इनका गुणा पंद्रह होता है, तीन और पांच पंद्रह, तो युग्म दो ही बनेंगे, तीसरा तो बनेगा नहीं। तो यहां युग्म है वो कितने बनेंगे बताओ, दो बनेंगे। युग्म कितने बनेंगे, दो बनेंगे, ठीक है। इसमें पूछा क्या है, युग्म में पूछा है, तो संभवतः है युग्म है वो कितने बनेंगे, दो बनेंगे। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। अब युग्म बनाना सिखाता हूं। देखो संख्या मैसे के गुणा में लेके चला करो, तीन एक्स और तीन वाई, आगे गुणा एक सौ पैंतीस तो इधर गुणा तीन तीन नौ, एक्स वाई नौ आ जाएगा भाग में, एक्स वाई का मान आ जाएगा पंद्रह। तो दो संख्या का गुणा पंद्रह वो एक और पंद्रह होगा और तीन और पांच, तो युग्म कितने बनेंगे, तीन। इनके बताओ युग्म, जैसे मैसेज दे दिया या चलो चॉइस के बताओ, गुणा चौबीस है, इनके कितने युग्म बनेंगे? देखो ए, ये तो फिक्स है एक और चौबीस, इनके अलावा बताओ एक और चौबीस गुणा दो संख्या का गुणा चौबीस होना चाहिए, तीन और आठ और चार और छह, बारह इंटू दो चौबीस, ये नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? मैं से हमेशा ध्यान रखोगे एक होना चाहिए, वो होनी चाहिए सहभाज्य संख्या, यानी को प्राइम नंबर, दो या दो से अधिक संख्या जिनका मैं से एक हो, को प्राइम नंबर होगी। उम्मीद है समझ में आया होगा। तो अब ये देखना, ये भी नहीं होगा, एक तो तीन आठ होगा और एक चौबीस। देखो दोनों में अब कई कहते हैं गुरुजी देखो यहां चार का जा रहा है, भाई एक में नहीं जा रहा है, संयुक्त रूप से एक ही भाग जा रहा है। यहां संयुक्त रूप से किनका भाग जा रहा है, एक ही जा रहा है। देखो यहां दोनों में दो का भाग जा रहा है, यहां दोनों में दो का भाग जा रहा है, यहां दोनों में सिर्फ एक का ही भाग जा रहा है। और बताओ गुणा अठारह होना चाहिए। आप साथ साथ बोलते हो फ्री मत बैठे रहो, जैसे ऑफलाइन में पढ़ रहे हो, कौन कौन से के गुणा अठारह होते हैं? एक तो एक के साथ फिक्स है, और ये और बात रखना बहुत काम की चीज है कि एक के साथ जो गुणा होंगे ना उसी से छोटी एवं बड़ी संख्या निकलेगी। आगे जो क्वेश्चन आए छोटी एवं बड़े की, एक के साथ जो गुणा होंगे वो छोटी एवं बड़ी होगी। तीन छह अठारह, दो नौ अठारह, तो कितने युग्म बनेंगे? तीन, लेकिन तीन और छह नहीं बनेगा। ठीक है, चलो क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मैं छोटी संख्या तो कैसे करोगे? संख्या क्या मान ली, दो अक्स और दो वाई मान ली। संख्या दो अक्स और दो वाई गुणा है एक सौ बारह, एक सौ बारह, तो अक्स वाई का मान दो दूनी चार आ जाएगा, अट्ठाईस चौक एक सौ बारह। दो संख्याओं का गुणा एक सौ बारह होना चाहिए।
लेकिन एक के साथ जो टुकड़ा बनेगा वो उसमें छोटी एवं बड़ी संख्या, देखो यहां छोटी संख्या पूछी है तो जो एक के साथ टुकड़ा बनेगा उसी से छोटी एवं बड़ी संख्या आ जाएगी। तो आपकी जो संख्या है वो क्या आ जाएगी, मैं से वापस गुणा करना होता है, दो और अट्ठाईस दूनी छप्पन, यह लिख ही देता हूं, एक गुणा दो, दो गुणा अट्ठाईस। अब देखो छप्पन और दो, दो और छप्पन गुणा करके देखो, छप्पन दूनी एक सौ बारह, और मैं से बताओ दो है कि नहीं है, हो गया ना। तो आपका जो आंसर है वो कितना आ जाएगा, अट्ठाईस दूनी छप्पन। छोटी संख्या पूछिए, सॉरी छोटी संख्या पूछिए तो आंसर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। लेकिन सम, <clears throat> समझाने के लिए इतना लिखा है, यदि इस मेथड से करोगे ना, शॉर्टकट बताने वाला हूं, दो या तीन सेकंड में हो जाएगा। आप ऑब्जर्व थोड़ा किया करो कि मैं से गुणा में आई है, देखो दो संख्या गुणा दो दूनी चार, तो इसी प्रकार इनका डायरेक्ट भाग दिया करो कि 112 स्क्वायर का भाग देना होता है गुणा में, दो गुणा दो, जैसे मैं से तीन है तो तीन एक्स और तीन वाई, दो संख्या ऐसे लेंगे तो तीन का स्क्वायर नौ हो गया ना। तो थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन किया करो, कुछ चीजें याद भी रखा करो। तो दो गुणा दो का चार का भाग दे तो दो संख्या का गुणा कितना आ जाएगा, अट्ठाईस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, अट्ठाईस। अब एक और अट्ठाईस हो गया, एक के साथ संख्या वो छोटी एवं बड़ी होगी, मैं से दो है तो दो एकम दो और बड़ी संख्या अट्ठाईस दूनी छप्पन। ये तो चलो मैं आपको एक्सप्लेन करके बता रहा हूं, एग्जाम में करोगे तो तुरंत ही उड़ाओगे, सीधा चार का भाग दोगे अट्ठाईस, अट्ठाईस का टुकड़ा एक, एक इंटू दो दो, एक और अट्ठाईस है ना, तो दो इंटू दो डायरेक्ट कर लोगे। देखो इस क्वेश्चनों को करना बहुत बड़ी बात नहीं है, क्वेश्चन को कम टाइम में एक्यूरेसी के साथ करना बहुत बड़ी बात होती है। एग्जाम में है ना, आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए, लेकिन उन, उनके साथ ये डिपेंडेड हो रहा है कि आप कितना जल्दी कर रहे हो, तो आंसर थोड़ा फास्ट निकाला करो। अगला क्वेश्चन ये निकालो, बेसिक तो बता ही दिया, इनका गुणनफल में दे रखा तो गुणा सीधा ही निकालो, पांच सौ अट्ठासी बटे सात गुणा सात, बता चुका हूं बेसिक, सात सात उनचास, सात आठ छप्पन, सात सौ अट्ठाईस, बारह गुणा बारह होना चाहिए, गुणा क्या होना चाहिए दो संख्याओं का, बारह। अब छोटी एवं बड़ी जो एक के साथ आएगी उनसे मान छोटी एवं बड़ी संख्या आएगी, एक और बारह। अब आपको चाहिए बड़ी संख्या है ना, तो बारह सात चौरासी किधर है, ये आपका क्या आ जाएगा आंसर। तो संख्या क्या आ जाएगी, सात और बारह सात चौरासी, तो ये छोटी संख्या है और ये बड़ी संख्या, तो आंसर कितना आ जाएगा, चौरासी आ जाएगा। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। फिर से देखो, ये सात गुणा सात का भाग इसलिए दिया कि संख्या सात एक्स और सात वाई मानोगे तो गुणा करोगे इनको सात एक्स सात वाई बराबर पांच सौ अट्ठासी, तो एक्स वाई के लिए सात गुणा सात भाग में जाएगा, गुणा में इंटू में आ जाएगी दो संख्या, सात इंटू सात का भाग देंगे। ठीक है, चलो अब पूरा करते हैं।
एक क्वेश्चन और लेता हूं, आप इनके सब आंसर दोगे इनके, कि इनका मैं से तो दे दिया तीन एवं गुणनफल 135 दे दिया, गुणा कितना दे दिया 135। आप बताओगे छोटी संख्या बताओगे, बड़ी संख्या बताओगे, युग्म बताओगे। चौथा दे दिया कि इन संख्याओं में से एक संख्या 12 व 18 के बीच है, 12 व 18 के बीच है, वो कौन सी है। चलो करते हैं, पूरा डिटेल से समझते हैं। मैं से तीन है तो संख्या क्या मान ली, तीन एक्स और तीन वाई। इधर गुणा 135 है, देखो गुणा 135 है तो इधर गुणा तीन तीन नौ, नौ एक्स वाई और एक्स वाई के लिए नौ भाग में आ जाएगा पंद्रह। अब दो संख्याओं का गुणा पंद्रह होना चाहिए तो युग्म कौन कौन सा होगा बताओ। दो संख्याओं का गुणा एक के साथ बनेगा एक और पंद्रह, तीन और पांच पंद्रह। अब संख्याओं के लिए मैं से गुणा होगा, देखो दो संख्याओं का गुणा पंद्रह होना चाहिए, एक और पंद्रह है, तीन और पांच है। अब मैं से गुणा करो, तीन पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन तीन नौ और तीन पांच पंद्रह। अब सब आंसर आ गए। युग्म कितने बनेंगे बताओ, तीन बनेंगे। एक तो हौसला कम नहीं होना चाहिए भाई, है ना। कहीं तो आधे घंटे में पंद्रह बीस मिनट में ही ऐसा लग रहा बहुत पढ़ लिया और इधर उधर शिफ्ट हो जाएंगे, है ना। हौसला डाउन नहीं होना चाहिए। या कहो कि छोटी सी बात नहीं समझ में आई तो वापस बैक करके ही चले जाते हैं, है ना। आप तो जीके पढ़ते हैं, हौसला कम नहीं होना चाहिए। थोड़ा वीडियो को बाद में पूरा होने के बाद वापस बैक करके देख लिया करो, थोड़ा लिख लिया करो। जैसे आपका चार नंबर क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो नोट चार नंबर कर लिया करो, क्लास पूरे होने के बाद वापस बैक करके देख लिया करो। हौसले, लेकिन हौसला कम नहीं होना चाहिए, छोटी मोटी परेशानी आती रहेगी भाई, है ना। एक क्वेश्चन नहीं समझ में आया ये कोई परेशानी नहीं है ना। कहीं तो इन्हीं को स्ट्रगल मान लेते हैं। आजकल स्ट्रगल की परिभाषा ही बदलती। घर वाले एक दिन पैसे लेट भेजे, बेटा आज तनख्वाह नहीं है कल भेजता हूं, तो ये हाँ आगे बताएंगे कि मैंने बहुत स्ट्रगल किया था, घर वालों के पास हाँ फीस के भी पैसे नहीं थे, है ना। तो इनकी स्ट्रगल की परिभाषा मत बदलो भाई। अरे थोड़ा बहुत स्ट्रगल करना भी पड़ जाए तो भी क्या है, क्यों स्ट्रगल भी ये एक कहानी है जो सफल होकर सबको सुनानी है। तो इस स्ट्रगल से कभी भी देखो, स्ट्रगल से कभी भी डरना नहीं चाहिए, क्योंकि यह भी एक कहानी है जो सफल होकर सबको सुनानी है, है ना। तो थोड़ा टिकना है क्वेश्चन पर। फिर से देखो गुणा 135 तो इधर भी गुणा नौ एक्स वाई, एक्स वाई का मान आ जाएगा पंद्रह, तो गुणा पंद्रह, एक और पंद्रह, तीन और पांच, संख्या तीन पैंतालीस, नौ और पंद्रह। अब युग्म बन गए दो, युग्म दो है भाई, इनके युग्म कितने बनेंगे दो। छोटी संख्या क्या है बताओ, तीन, बड़ी संख्या पैंतालीस, एक संख्या है बारह और अठारह के बीच, कौन सी है बताओ, पंद्रह। अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुए, संख्या आ गई पंद्रह। अब क्वेश्चन में यह पूछ लिया पांच और छह नंबर कि इन संख्याओं का योग बताओ, इन संख्याओं का अंतर बताओ, ठीक है, इन संख्याओं का अनुपात बताओ। अब इस तीन क्वेश्चन में लोचा है, समझना। अब देखो इनका मैस तीन है, ध्यान दीजिए, दोनों का मैस निकाल के देखना, तीन गुणा इन 135, इधर वाले का भी मैस है तीन है गुणा 135, लेकिन योग अलग अलग आ रहा है, इनका योग चौबीस, इनका योग अड़तालीस, अंतर भी अलग आ रहा है। अब क्या करेंगे, तो इनके लिए एक वर्ड मिलेगा, तीन से बड़ी संख्या। किन से बड़ी संख्या? तीन से बड़ी संख्या। अब तीन से बड़े आते ये युग्म फिर कैंसिल, क्यों तीन तीन से बड़ी नहीं है, ये वर्ड मिलेगा तीन से बड़ी दो संख्या, तीन से बड़ी दो संख्या, तो ये दोनों संख्या तीन से बड़ी नहीं है। अब सिर्फ ये युग्म बचा, ओनली वन पेयर, है ना। अब योग कर लो इनका, पंद्रह नौ चौबीस, है ना, अंतर छह आ जाएगा, अनुपात तीन तीन नौ तीन पांच पंद्रह, अनुपात क्या आ जाएगा तीन अनुपात पांच, यानी एक ही क्वेश्चन में सात सात आठ आठ क्वेश्चन बनते हैं। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जब तक पानी पीऊं तब तक तो उड़ा दो इस क्वेश्चन को, जल्दी से जल्दी करोगे इनको, कमेंट बॉक्स आंसर से भर जाना चाहिए भाई। कई अभी भी वीडियो लाइक नहीं किया, एक तो वीडियो को भाई ज्यादा से ज्यादा लाइक किया करो और सेशन को जम के शेयर किया करो भाई। क्लास पूरे होने के बाद अपने साथी स्टूडेंट तक भी लेसन पहुंचाओगे। आपके आंसर का वेट कर रहा हूं भाई, जल्दी निकालो। हम्म, इतना धीरे आंसर, ऐसे कैसे काम चलेगा? हम्म, मैं से पांच गुणा तीन सौ पचहत्तर, तो सीधा ही गुणा निकाल रहा हूं, इनका गुणा शॉर्ट कर तो बता ही दिया आपको, तीन सौ पिचहत्तर बटे पांच गुणा पांच, पच्चीस का भाग दो, पच्चीस में पच्चीस, यानी गुणा पंद्रह होना चाहिए, है ना। लेकिन इनमें से एक पूर्ण वर्ग है, वो कौन सी है? पहले तो इनका युग्म लो, दो संख्याओं का गुणा पंद्रह, एक और पंद्रह, तीन और पांच पंद्रह, ठीक है। अब मैं से गुणा करो, पांच पांच पंद्रह पांच पिचहत्तर, पांच तीन पंद्रह, पांच पांच पच्चीस। अब पूर्ण वर्ग संख्या कौन सी है बस बताओ। मैं से गुणा, रियल में ये संख्याएं है ना, संख्याएं ये हैं, मैं से गुणा क्या करो, मैं से पांच है, पांच कम पांच, पंद्रह पांच पिचहत्तर, तो आपका जो आंसर है वो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। अगला क्वेश्चन भी उड़ा दो, बेसिक बहुत अच्छे से बता दिया आपको। लगाओ, ये भी मैथ के साथ गुणा है, जितने भी टाइप बनते हैं वो सब एक संख्या किनके बीच है, एक संख्या यहां कट गई भाई, कोई रेंज ले लेते हैं, अट्ठाईस व पैंतीस के बीच है, निकालो इनको सही कर लेना, अट्ठाईस व पैंतीस के बीच है, निकालो, जल्दी निकालोगे इनका आंसर। मैं से चार है, गुणा तीन सौ छत्तीस है तो एक संख्या अट्ठाईस व पैंतीस के बीच है, वह संख्या कौन सी है? संख्या क्या मान लेते हैं? चार एक्स और चार वाई, गुणा तीन सौ छत्तीस है। तो इधर भी गुणा चार चौक सोलह अक्स वाई। अक्स वाई के लिए सोलह का भाग दो, सोलह दो बत्तीस, सोलह कम है सोलह। अब युगम क्या बनेगा? अक्स और वाई का मान, युगम बताओ। दो संख्याओं का गुणा इक्कीस होना चाहिए, एक और इक्कीस, तीन और सात इक्कीस, और तो कोई टुकड़ा बनेगा क्या? एक और इक्कीस, तीन और सात इक्कीस, इनके अलावा कोई युगम नहीं बनता है। तो संख्याएँ के लिए मैस से गुणा करोगे, मैं से चार चार इक्कीस चार चौरासी, आप करके देख लो, इनका गुणा करके देखना तीन सौ छत्तीस आएगा, चार चार सोलह बत्तीस छत्तीस, बारह और अट्ठाईस। लेकिन ये पूछा है एक संख्या अट्ठाईस व पैंतीस के बीच है, फिर से क्वेश्चन सही नहीं बना, इनको ट्वेंटी सेवन करो भाई। ये क्वेश्चन थोड़ा टाइप करते समय गलती हो गया तो मैंने अट्ठाईस बताया था, ये रेंज थोड़ी सी और कम करनी पड़ेगी, छत्तीस व छब्बीस व पैंतीस के बीच है, तो आपका जो आंसर है वो आ जाएगा अट्ठाईस आ जाएगा, है ना। थोड़ा सही कर लेना, पीपीटी में आया नहीं तो मैंने वैसे अट्ठाईस लिखा था, लेकिन अट्ठाईस तो बीस नहीं हुआ, अट्ठाईस से शुरुआत करते तो, तो वहां क्या कर लेना, ट्वेंटी सिक्स कर लेना, और ट्वेंटी सिक्स करोगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, अट्ठाईस आ जाएगा। ठीक है, बाकी हम नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। पैर, पैर वाले क्वेश्चन में देखो योग के साथ मैसे हो गया और गुणा के साथ है मैसे। अगले वीडियो में थोड़ा बहुत पहले भी पढ़ के आना। लैसे के साथ हम क्या करेंगे, मैसे, और उसी में व्युत्क्रम के योग के क्वेश्चन बनेंगे। एक अपनी जिम्मेदारी मत बोलो, एक फिक्स सुबह क्लास आठ बजे आती है, सबको पता ना, तो आठ बजे ही क्लास लिया करो और नोट्स प्रॉपर बना लो। जुलाई अगस्त सितंबर में बहुत सारे एग्जाम होने वाले हैं, उस टाइम में आप बताओ सिलेबस करोगे या मॉक टेस्ट दोगे, है ना, तो पूरा सिलेबस ढंग से कर लेना।